अगर सात साल बाद किसी हस्बैंड ने वाइफ के लिए स्टैंड लिया, हाँ, तो वो भाई जो अपनी बीवी के लिए स्टैंड लिया इतने टाइम बाद, वो गलत हो गया। मतलब अगर माँ बाप आपको आ, किसी शादी में इंडिविजुअल अटेंशन नहीं दे पा रहे हैं, तिलक में आपकी खातिरदारी इतने अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, हाँ, तो क्या आपका गाली देना, बुढ़ा बोलना और हमने तुम्हें नाली से कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया, इस तरह के शब्द बोलना, क्या ये सही है? हाँ, आज हम बात करेंगे। Friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मजे में होंगे। तो जो कल का वीडियो मेरा आया था उसमें मैं काफी चीजें कवर नहीं कर पाई थी, हालाँकि मैंने आ, कुछ चीजें उसमें कवर करी हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हो। सबसे पहले मैं ये भी बता देना चाहती हूँ कि जो Kamini और जो अजीत हैं उनका अभी एक वीडियो आया है। एक्सपेक्टेड था कि रिएक्शन वीडियो होगा, जो जो चीजें एलिगेशंस लगाए गए हैं, है ना, कल आ, मदर को लाके, लेकिन बहुत मतलब बहुत सिंपल सा वीडियो जिसमें दोनों हस्बैंड वाइफ, ठीक है, देखिए ऑफ कोर्स दोनों को देख के लग रहा था कि दोनों में से दोनों वाकई बहुत दुखी लग रहे थे और कोई भी ये नहीं चाहता था कि जो वीडियो लाइव हुई थी इनकी तरफ से वो हो। हालाँकि 24 घंटे का टाइम दिया गया था और साथ साथ जो चीजें बोली गई, लेकिन यस, जब किसी का कोई रिप्लाई नहीं आया, कोई आया नहीं कोई बात रखने, है ना, वो चाह रहे थे कि चीजें ऑफ कैमरा सेटल हो जाएँ, लेकिन कोई नहीं आया, तो हमने वो ना चाहते हुए भी, ना मेरे हस्बैंड चाहते थे ना मैं चाहती थी, वो हमको वीडियो लाइव करनी पड़ी। टाइटल है सासू माँ को वीडियो में नहीं आना चाहिए था, जिसको अपना भगवान मानती थी उसने दिल तोड़ा, देवर मुझसे शादी करना क्यों चाहते थे। बहुत सारी चीजों की बात करी है, उसमें बात करेंगे। सबसे पहले तो जो सबसे जो इनको चीज सही नहीं लगी, हालाँकि दोनों बार बार यही कहते रहे थे कि हम लोग डिस्टर्ब इसलिए हैं कि जो सासू माँ के लिए जो गंदे कमेंट्स अब पब्लिक कर रही है, ठीक है, और क्योंकि वहां के कमेंट सेक्शंस ऑफ हो गए हैं, वहां पे कमेंट सेक्शन अगर आपने देखा हो थोड़ी देर में ऑफ हो गए थे, तो लोग वहां की जो फ्रस्ट्रेशन है वो यहाँ पे आके इनके कमेंट सेक्शन में निकाल रहे हैं, ठीक है। अब देखिए, एक बोलेगा, दो बोलेगा, कितने सब्सक्राइबर्स हैं, काफी लोग आ, मतलब इनकी जो मम्मी है उनको बोल रहे हैं गलत, लेकिन दोनों फिर भी यही बोल रहे थे कि आप गलत कमेंट मत करिए किसी की माँ के लिए, है ना, बच्चों को बुरा लगता है सुनने में, अच्छा नहीं लगता है। और कल जो उसी लड़के के लिए इतना कुछ बोला जा रहा था, उसी बहू के लिए इतना बोला जा रहा था उस वीडियो में, तब भी आज ये बेटा बहू इस तरह की चीजें बोल रहे हैं, ठीक है। चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। ना चाहते हुए भी मैंने वीडियो लाइव किया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि वो वीडियो यूट्यूब पे लाना है, नहीं चाहते थे, इतने सालों से हम चुप रहे हैं। हमने टाइम भी दिया था, हमने सोचा कि हमसे बात की जाएगी, 24 घंटे का टाइम दिया था। मैं सोचती रही कि अब बात किया जाएगा, इसको कैमरे पे पीछे सुलटा लिया जाएगा, लेकिन नहीं किया गया। बहुत चीजें खराब करी जा चुकी थी इतने सालों से, ठीक है। कई लोग बोल रहे हैं कि कैमरे के सामने क्यों बात कर रहे हो, घर के मैटर को घर में सॉल्व करो, तो वीडियो आया उससे आप समझ गए होंगे कि घर का मैटर इतने टाइम से क्यों सॉल्व नहीं हो रहा है। तो कल के वीडियो में काफी लोगों ने यही चीजें बोली हैं कि यस, जो मदर आई है रोते हुए, लोगों को अच्छा नहीं लगा है और मदर के लिए दोनों बच्चे बराबर होते हैं। मम्मी को यहाँ पे आज वीडियो में अजीत ने भी बोला कि हम लोग मतलब बस एक बात बोलूंगा कि मम्मी आपने ठीक नहीं किया, वीडियो में आके रोना ऐसे ठीक नहीं था, गलत मैसेज भी गया और आप गलत प्रूव हो गए, है ना, क्योंकि वीडियोस में बहुत सारी चीजें जो लोगों ने देखी है, ठीक है। और साथ साथ मैं यहाँ पे ये भी चीज कहना चाहती हूँ कि जो चीज लोगों ने वीडियो के आधार पे, और ये भी बोला गया कि आपने लोगों से कुछ बोला है, कैमरे के पीछे आपने कुछ बोला है और कैमरे में कुछ बोल रहे हो, है ना, दोनों ऑपोजिट हो गया है। तो एक्शन को और रिएक्शन हम लोग नहीं आए हैं देने इस टॉपिक पे, हमारी लास्ट वीडियो है, ये दोनों बोल के गए हैं। लेकिन बार बार यही बोला जा रहा था कि मम्मी आपको वीडियो में नहीं आते क्योंकि दोनों बच्चे बराबर होते हैं। मुझको भी ये लगा कि या फिर दोनों बच्चों के साथ बैठ के आप बनाती, आप घर के छोटे लड़के और बहू के साथ बना रहे हो, आपने एक बार भी नहीं सोचा कि जो आपका घर का बड़ा बेटा बहू है उन्हें कितना बुरा लगेगा। और कल के वीडियो में जो पास्ट खोदा गया है, पुराने टाइम पे हमें हमें पसंद नहीं थी, तिलक पे ये हुआ, मेरी मम्मी ऊपर छत पे जाके रोई, जब ये आ गई मेरे मेरे भाई को भी पसंद नहीं थी, लेकिन मैंने बोला कि जब वो शादी करके आ गई कि मेरे भाई ने घर से बाहर, मतलब रूम से बाहर कर दिया था, और मैंने बोला नहीं नहीं हम लोगों ने लड़की ली है तो हम लोग मतलब मैं शादी करूंगा अगर भाई ने अगर इसको छोड़ दिया ऐसा कुछ। तो इस चीज का भी बोला गया कि ये सब चीजें इसलिए बोली गई कि अगर वो लड़की अच्छी नहीं होती तो आप कहाँ से शादी कर लेते, है ना, इस परिवार के लिए Kamini की क्या इंपॉर्टेंस थी, तो ये सब चीजें भी बोली गई। लेकिन मुझे कुछ चीजें मतलब आप लोग भी प्लीज मुझे बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में, जिस तरह से बोला जा रहा था, पहली चीजों को लाया जा रहा था और कि हमें प्रेगनेंसी में मैंने बहुत काम किया, सासू माँ थी, इनके कपड़े तक मैंने धोए हैं, और आज Kamini ने मानी है ये चीजें और उसने ये बोला है कि मैंने कभी वीडियो में मना नहीं किया, मैं आज भी मानती हूँ कि आपने मेरे लिए भी किया है और बच्चे के लिए भी किया है, वो ये चीज मान रही है। लेकिन कुछ लोगों का ना उसको मतलब बार बार सुनाना, और ठीक है उसका टाइम थोड़ा खराब था, उसके हस्बैंड की जॉब उस टाइम नहीं थी, लेकिन इन चीजों की वजह से आप उसको बार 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 बार, और जिस तरह से कल निक्की ने भी बोला कि आप खुद ऊपर अपनी अपने आप को आगे नहीं बढ़ा सकते तो मेरे को नीचा दिखाते हो हमेशा, है ना, और पहले यहाँ पे सब लोग यहाँ पे तो नहीं कर पाए, आप सोच रहे हो यूट्यूब पे तो आप जीत जाओ जीत जाओ, भाई जीतने वाली बात नहीं। और सुमित ने भी एक चीज बोली थी एडिटिंग को लेके कि आप निक्की जैसी फास्ट एडिटिंग नहीं कर पा रहे कर पाते हो, जल्दी से वीडियोस अपलोड नहीं कर पाते हो आज तक। तो ये चीजें बार ये चीजें आप लोग डिसाइड करने वाले कौन होते हो? आज जिस पोजीशन पे Kamini है, I think 2020 में उसने ज्वाइन किया है, उसके हिसाब से आप चाहे उनकी एडिटिंग देखिए, चाहे उनको जितना प्यार मिल रहा है, ठीक है, उनके बराबर आपके बराबर सब्सक्राइबर्स नहीं है, बट वो अपनी मेहनत कर रही हैं अपने चैनल पे, ठीक है, धीरे धीरे बढ़ रही हैं, जो स्टॉक्स में आई हैं, तो किसी को ऐसे ना वो नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये चीज थोड़ी अच्छी नहीं लगी। और मेरे को कुछ चीजें और भी बात करनी थी। कल की वीडियो में बार बार ये चीजें बोला जा रहा था कि नैयर से जब आती हैं, इनको हमेशा जैसे निक्की की शादी हुई जब, तब उसी टाइम से कंपेयर करने लगी थी कि अच्छा इसके लिए ये लाया जा रहा है, मेरे टाइम पे ऐसा क्यों नहीं हुआ, शॉपिंग से, ज्वेलरी से, कि भाई उस टाइम पे पैसा नहीं था, मेरी जब मेरी शादी हुई तब हम लोग अच्छे से, हमारे पास थोड़ा इनकम आ गई थी। तो इसके बाद जब चीज़ें बोली जा रही थी बार बार उसको कि वो करती है, कंपेयर करती है, ये सब चीज़ें ना मतलब पुरानी पुरानी चीज़ों को जब डगिंग किया जा रहा था अच्छा नहीं लग रहा था। ठीक है, वहाँ पे Kamini जी ने भी माना है कि यस आपने किया है, ये चीज़ तो मैं मना कर ही नहीं रही हूँ। बाकी तिलक की बातें कि वहाँ पे जब हल्दी कुटाई में नहीं बुलाया गया मुझे, मैंने उसकी मम्मी से जब भाभी ने बीच में कुछ गंदा बोला तब मैंने उनसे बहुत अभद्र भाषा का प्रयोग किया। हालाँकि Kamini जी का कहना था कि वीडियोस हैं और सब लोगों ने वीडियोस भी देखी हैं, बाकी मम्मी ने जो चीज़ें बोली हैं उससे बीच बीच में काफ़ी सच भी निकल चुका है, चाहे आपने एडिट ही क्यों ना किया हो। <clears throat> खैर अजीत आज बहुत सैड दिखे थे, स्पेशली उनको मम्मी की चिंता थी, मम्मी रोई हैं और मम्मी के लिए कंसर्न कितने नेगेटिव कमेंट्स आ रहे हैं, मम्मी को वीडियो में लेना नहीं चाहिए था और आपने हमें जन्म दिया है, मैं क्या ही बोलूं, है ना, मैं आपकी केयर मतलब बच्चे के लिए माँ होती है, हमें टेंशन है आपकी, और जो चीज़ें छुपी हुई थी उसका भी वीडियो में जिक्र हो गया है। लोग आपके लिए गलत कमेंट्स भी कर रहे हैं मेरे वीडियो के नीचे, क्योंकि वहाँ कमेंट सेक्शन ऑफ हो गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें बोल के, क्योंकि लोग आज Kamini को भी बहुत पसंद कर रहे हैं, लोगों ने देखा है, और ये नहीं है कि जो निक्की ने, सुमित ने आके जो इन पे इतने ब्लेम्स लगा दिया, आप अपनी वाइफ की भी तो गलतियां देखो ना, आपकी वाइफ की किस तरह के कमेंट्स को रिप्लाई करना, ठीक, किस तरह के कमेंट्स पिन करना, वहां से किस तरह से मुंह बना बना के वीडियोस में, है ना, तो लोगों ने देखा है, ठीक है। और नैयर से कोई गिफ्ट्स वगैरह नहीं लाई थी, हमेशा हमारी साइड से कंप्लेन होती थी कि ये ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों, कभी आपने अपने मायके वालों से शिकायत नहीं करी, कंप्लेन नहीं करी। तो जिस तरह से ये तीनों बैठ के सासू माँ और देवर भाभी पे ऐसे सोचिए, एक दिन वीडियो में हमने ऐसे देखा कि ये, ये डिप्रेशन काइंड ऑफ मतलब कितना रही होंगी वो, जब घर में उसी घर में रहती होंगी, दोनों मिलके कितना सुनाते होंगे उसको, है ना, Kamini को। तो ये चीज अच्छी नहीं लगी। अरे भाई, आप किसी को आ, इस चीज पे जज करोगे कि वो कितना गिफ्ट्स ला रही है अपने घर से। और जो आंटी जी ने भी बोला था घर में आ, कि आ, फोन करने के लिए कि वहां पे जब शादी के बाद सारी लड़ाई वड़ाई झगड़ा, तो ये लोग कहते हैं मेरे बेटा बहू कि आप फोन करो, हम लड़के वाले हैं, हम क्यों फोन करेंगे लड़, लड़की वालों से। जब बात पहले जब वीडियो आया तो उसमें बोला गया था ना, जब अजीत कहते कि हम लड़के वाले हैं, वो गलती करेंगे सौ बार आएंगे, तो ये जो मेंटालिटी है ना, ये भी मुझे समझ नहीं आई। हाँ, गिफ्ट्स लाएं और लड़की वाले लड़के वाले, ये चीज़ अच्छी नहीं है। लेकिन हाँ, एक चीज़ मुझे बहुत बुरी लगी, आ, एक तो आंटी जी का रोना, और एक अब पता नहीं इस बात में कितनी सच्चाई है, क्योंकि जहां तक हमने देखा है इन लोगों में कितनी भी प्रॉब्लम्स रही हो, लेकिन एक दूसरे के बच्चे को ये लोग प्यार करते हैं, चाहे निक्की सुमित हो, चाहे वो अजीत Kamini हो, ठीक है? धनुआ, धनवी जो इनके बच्चे हैं, बच्चे यार मतलब हैं, सबके मतलब एक जैसे ही होते हैं ना तो बच्चे तो मासूम होते हैं कि मेरी बेटी को मेरे भाई ने इस तरह से बोला था मतलब एक गाली का प्रयोग किया था उन्होंने, बहुत गंदी गाली। तो उस गाली का क्या सच्चाई है? मुझे नहीं लगता कि क्योंकि वो तो उनके, जब वो पैदा हुई थी, आँखों में आँसू थे अजीत के, ठीक है? तो ये चीज़ अच्छी नहीं लगी जिस तरह से बोला गया है। बाकी मैं यहाँ पे यही बोलना चाहती हूँ, ऐसा कुछ किया गया है कि वो कमेंट अब हमारे वीडियो के नीचे आ रहे हैं। Kamini ने बोला यूट्यूब प्रूफ है इस चीज़ का कि मैंने कभी मान, मना नहीं किया है कि मेरे लिए किया गया है। सारे एलिगेशन वाली बातें बेबुनियाद है, ये भी बोला गया है। आज सच बात को झूठ बनाया जा रहा है, अगर हम कुछ बोलेंगे बातें फिर बढ़ेगी। आज भाई ने अगर बीवी का पक्ष ले लिया, स्टैंड ले लिया तो वो गलत हो गया। ये बात मुझको भी सही नहीं लगी कि यार पहले नहीं लेता था स्टैंड, और उसने खुद बोला अजीत ने, अरे भाई शादी करी है मैंने तो मैं कैसे छोड़ दूँगा, मैं शादी करके क्यों छोड़ दूँगा, सात साल लग गए मुझे, है ना। और Kamini अकेले लड़की पाँच लोगों को टॉर्चर करती थी, ये भी बोला गया है। तो इस चीज पे भी Kamini बहुत शांत थी कि मैं अकेले मिलके मतलब इतने लोगों को टॉर्चर कर ली, शादी करके लाया हूं तो छोड़ूँगा ही क्यों, जो लड़की पूरे फैमिली को परेशान कर रखी थी उसी से शादी करना चाहते थे। क्योंकि ये बोला गया था कल वीडियो में कि मैंने बोला था अगर भाई तुम हम दूसरे घर की लड़की आई है, अगर ये नहीं करेगा छोड़ देगा तो मैं करूंगा उससे शादी, ठीक है। तो अगर लड़की अच्छी नहीं होती तो आप कहाँ से शादी करते, राइट। पब्लिक को सब कुछ दिखा है, देखा है वीडियोस में। फिर मम्मी के साथ जो Kamini का बॉन्ड है, आठ साल मैं रही हूँ, मम्मी मुझे बहुत प्यार रिस्पेक्ट करती थी, पता नहीं उन्होंने ऑन कैमरा क्यों किया। तो क्या मम्मी जी को कल भी <laughs> मतलब ज़बरदस्ती लाया गया, धमका धमकाने वाली बात तो नहीं कहेंगे, लेकिन मम्मी जी कह रही थी कल वीडियो में कि मैं खुद आई हूँ, मैं चाहती थी वीडियो बनाना, है ना। और सच बीच बीच में आया है, ये Kamini बोल रही थी। और मेरे पापा ने जो जो बोला उसी से अंदाज़ा लगा लो। अच्छा, कल के वीडियो में ये था कि मैं पापा की रिस्पेक्ट करता हूँ क्योंकि उन्होंने कहा था कि आप अपनी फैमिली संभालो, तो इस चीज़ से ही पता चल गया होगा मेरी फैमिली कितनी अच्छी है, मैं कैसे संस्कार है मेरे घर में। बाकी एक जो चीज़ बोली गई थी कि आप एक बात बताओ, अगर आपकी खातिरदारी नहीं की गई है या फिर निक्की के साथ जो ये कह रहे हैं कि अगर कोई लड़का बदतमीजी करेगा तो आप बताओ वो किसको बताएगी, बिल्कुल एग्री मैं करती हूँ और हस्बैंड को ही बताएगी, लेकिन एक माहौल होता है, उस टाइम एक शादी चल रही थी, आप वो चीज़ें बाद में कर सकते थे, ना कि आप स्टेज पे जाके उसके भाई को ऐसे ऐसे कॉलर कॉलर करके उन चीज़ों को रोका जा सकता था, ठीक है, शादी के बाद कर लेते, लेकिन वहीं पे जो हल्ला गुल्ला किया गया ये सब चीज़ें, है ना, तो वो चीज़ें सही नहीं थी। और खैर ये भी बोला गया कि मैंने बोला कि मुझे बिल्कुल सही कहा, आपने सही कहा, मुझे अपने घर में कलेश नहीं चाहिए, हर बात में मैं झुकी हूँ, ये Kamini का कहना है। मैं आहत हूँ, मम्मी ऐसे बोली, अगर हम गलत होते कैमरे के पीछे मम्मी पापा आते हमें दो थप्पड़ लगाते, है ना। और पापा जी नहीं आए, पापा इन सब चीजों में इन्वॉल्व नहीं होते, उनका एक स्टेट ऑफ माइंड है। कैमरे के पीछे मम्मी आप किसे क्या बात करते हो, फिर कैमरे पे क्या बोलते हो, दो चीजें हो गई है, दोनों में फर्क हो गया है, हमें फोन आ रहे हैं कुछ लोगों के। कल से डेली व्लॉग्स ही आएंगे। और साथ साथ एक जो कमेंट है, अच्छा इनके वीडियो में क्योंकि कहा जा रहा था कि कैसी फैमिली है, ठीक है, जो संस्कारी फैमिली होती है उनको ये बताया जाता है कि अगर लड़की के ससुराल वाले, है ना, उनको बिल्कुल पूजो। अरे भाई शादी ब्याह में कई बार तिलक हो, बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, बहुत सारे लोगों को ये देखना होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं, कई बार हम लोग इतना एंटरटेन नहीं कर पाते, लेकिन ये मेंटेलिटी रखना कि हम तो भाई ससुराल वाले हैं, हाँ हम तो भाई लड़के के भाई हैं, हमारा बहुत अच्छे से welcome करो, ठीक है। लोग अपने हिसाब से करते हैं। और वो उन्होंने खुद बोला था कि मम्मी पूछ रही थी कि अरे तुम रुक जाओ, है ना। तो ये चीज सही में ऐसा लगा कि बिल्कुल लड़के वाला एटीट्यूड है, थोड़ा लड़की वाले को थोड़ा डाउन किया जा रहा है, ठीक है। और मुझे भी लगता है कि यस डिप्रेशन में क्यों आई होंगी, अब कुछ कुछ अब चीजें समझ में आ रही है। और इस चीज को मैं दहेज उससे तो इन, नहीं करूंगी, लेकिन गिफ्ट्स वाली बात ना बहुत दुख, उस चीज को सुन के दुख हुआ। आप लड़की का कैलिबर देखो, लड़की के टैलेंट देखो, लड़की का नेचर देखो, लड़की किस हिसाब से आपकी फैमिली में घुल मिल रही है, माँ के लिए, फादर के लिए क्या कर रही है, ना कि क्या गिफ्ट लेकर आ रही है। ये किस बेसिस पे आप एक लड़की को जज करते हो, क्या नैहर से गिफ्ट्स नहीं आए? तो ये मेंटालिटी, खैर आपकी भी लड़की है, कल को उसकी भी शादी होगी। तो मैं आपको एक Kamini जी के वीडियो में एक कमेंट पिन किया है उन्होंने, मैं वो कमेंट अभी पढ़ के आपको सुनाना चाहती हूँ, जिससे लोगों को क्लियर हो जाएगा कि वाकई क्या जो बोला जा रहा है कि ससुराल वालों को इज्जत नहीं दी गई, उनको इतनी अटेंशन नहीं दी गई। एक कमेंट है, मुझे तो ये समझ नहीं आता, सुमित बोला कि शादी में देवर को कुछ नहीं दिया, सास की इज्जत नहीं की, पूछा नहीं। अरे भाई Kamini के भाई की शादी की वीडियो में रिबन कटिंग के टाइम पर आंटी ही विशाल के साथ थी और हंस हंस कर बातें कर रही थी। अगर Kamini के मायके वाले पूछते नहीं तो आंटी कैसे आगे थी? और ये सुमित की लड़ाई के बाद भी आंटी वहीं थी Kamini के व्लॉग में, साफ दिख रहा है। और सुमित को अगर बीवी को कोई बात करनी भी थी तो शादी के बाद कर लेता, शादी में तमाशा क्यों किया? यही चीजें हैं जो सब लोग कह रहे हैं, थोड़ा रुक जाता है ना वहां पे ये सब चीजें बोल के, और शादी किसी की खराब करना, ये सब चीजें सही में अच्छी नहीं है। पब्लिक में डायरेक्ट इनडायरेक्ट सास ससुर के लिए बहुत कुछ आ गया है जो नहीं आना चाहिए था। अब यही है कि गिफ्ट्स वाली सोच और ये सोच कि नैहर से कोई गिफ्ट नहीं आए, और बार बार आप सोचिए जिस तरह से पुरानी चीजों को लेके आए हैं कि ये भी मैं मेरे को नहीं करनी थी शादी, और मेरा लड़का भी मना कर रहा था, देवर भी मना कर रहा, नहीं देवर ने फिर कहा कि नहीं नहीं हम करेंगे शादी, है ना, लड़के के कमरे से बाहर निकाल दिया था। सोचिए ये सब चीजें आपने पब्लिक कर दी हैं, ठीक है।
Kamini ने इन चीजों पे कोई कुछ नहीं बोला है, लेकिन कितना बुरा लगा होगा, कितना धक्का लगा होगा। और वो सास की जितनी वो भगवान की तरह उसने पूजा है। जहां तक चाय की बात बोली गई कि छह महीने से मेरे पति को मेरा बेटा चाय बना के दे रहा है, है ना Kamini, तो आप Kamini से एक्सपेक्ट करते हो? अगर आपकी एक बहू है तो आपकी एक छोटी बहू भी है जिस फ्लोर पे आप रह रहे हो उनके साथ, वो चाय क्यों नहीं बना सकती? मुझे ये समझ नहीं आया। आपने उसको स्पेशली चाय के लिए जो टॉन्ट मारा, बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। और हमने वीडियोस में देखा है किस तरह से वो किचन में आके काम करती है, या एक होना कि काम ही ना करे, ठीक है, ज्यादा किचन में कौन रहता है ये भी लोग देख चुके हैं। और जो सामने वाले को बोलना कि इतने टाइम से षड्यंत्र कर रही थी, नहीं भाई, आप अपनी वाइफ की वीडियोस पहले देखो, थंबनेल देखो, टाइटल्स देखो, किस तरह की चीजें दिखाई जाती है वीडियो में, उसके हिसाब से लोग यहाँ पागल नहीं है, ठीक है, जनता जनार्दन सब जानती है, सब समझती है। तो वाकई मुझे लगता है कि इस केस में मैं, मैं मेरे को Kamini सही लग रही है, क्योंकि कल मैंने जब वीडियो देखा मैं थोड़ा सा दुखी हुई थी कि बच्ची को इस तरह बोला गया, वो चीज ठीक नहीं थी। और आंटी जी का रोना अच्छा नहीं लगा, लेकिन उसके अलावा कोई भी चाहे एलिगेशन लगाया हो, कोई भी बात इन्होंने बोली हो, उसको मैं, मैं कंसिडर नहीं कर पा रही हूँ, ये लोग क्या बोल रहे हैं, ठीक है। लेकिन हम पता नहीं क्यों मैं कुछ नहीं, एक भी बात को ना मैं <laughs> नहीं कंसिडर कर पा रही हूँ, ठीक है। आप लोग कंसिडर कर पा रहे होंगे, आपका होगा, लेकिन मेरे को लगता है कि इस माम-, इस चीज में Kamini सही है, ठीक है। Kamini को हमें सपोर्ट करना चाहिए। हो सकता है वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो, उसने भी जवाब दिए हो, लेकिन जो उसको बोला जा रहा है ना कि इतना सब कुछ उसको सहने के लिए और इतना कुछ उसने सहा है, ठीक है, तो उस चीज में मुझे लगता है कि नहीं, ये भी एक गलत चीज है जो हम लड़की के साथ कर रहे हैं, बिल्कुल। और लड़की वाले यार, मतलब हमेशा से लड़की वालों को क्यों दबाना? आज के टाइम पे लड़का लड़की बराबर हैं, जितना अजीत कमा रहे हैं मेरे ख्याल से उतना ही आज के टाइम पे Kamini जी भी कमा रही हैं, ठीक है। और धीरे धीरे उनकी एडिटिंग भी ठीक हो रही है, तो किसी को ऐसे मत बोलो कि आप ढंग ढंग से अप-, जल्दी अपलोड नहीं कर सकते हो, आपकी स्पीड एडिटिंग, एडिटिंग कितनी अच्छी नहीं है। आप जितना भी उसको कंपेयर करो या उस, उस तक पहुंचने की कोशिश करो, उसकी सुंदरता, हाँ जी एक सुंदरता भी पॉइंट आया था। अरे भाई एक बात बताओ, सुंदरता क्या आ, पूरी जिंदगी रहती है क्या? बुढ़ापा भी आता है, एक फेज आता है जब आपकी झुर्रियां भी होंगी। आदमी की सुंदरता, सुंदरता बाद में आती है, उससे पहले उसका नेचर कितना, उसका वो जॉइंट फैमिली में सबसे कितना घुल मिल रही है, ठीक है, वो कितना काम कर रही है, अभी वो खाने में कितनी अच्छी रेसिपीज बना रही है, उसके अंदर क्या एक्स्ट्रा टैलेंट्स हैं, ठीक है, ये सब देखा जाता है, ना कि सुंदरता। ये चीज ना मतलब मुझे, मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। आप लोग बताइए, मुझे अच्छी नहीं लगी, ठीक है। आ, तो मैं स्ट्रॉन्ग, आप Kamini जी आप स्ट्रॉन्ग रहिए और हम आपके साथ हैं बिल्कुल। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो लंबा हो रहा है, अगर आप लोग न्यू हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा। और यस, अपनी पत्नी को सपोर्ट सब करिए, सबको स्टैंड लेना चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।